Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 7 फरवरी 2022। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा फर्स्ट आर्टिकल यूएनईपी एट 50 के बारे में है। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, यूएनईपी का कुछ 50 हुआ होगा। एग्जैक्टली यूएनईपी 50th एनिवर्सरी 2022 में 2022 में ऑब्जर्व कर रहा है, सेलिब्रेट कर रहा है। यूएनईपी का फुल फॉर्म है United Nations Environment Programme. UNEP एक लीडिंग ग्लोबल एनवायरमेंटल अथॉरिटी है। नाम से आपको क्लियर हो रहा होगा कि एनवायरमेंटल इश्यूज को ये दुनिया भर में हैंडल करते हैं, जिसे एस्टैब्लिश किया गया था फिफ्थ ऑफ जून 1972 को। इनका काम क्या होता है? ये दुनिया भर के लिए एनवायरमेंटल एजेंडा सेट करते हैं, क्या करना है क्या नहीं करना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करते हैं और ग्लोबल लेवल पे एनवायरमेंट के प्रोटेक्शन को एडवोकेट करते हैं। ये कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स जारी करते हैं जो अक्सर एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि emission gap report, adaptation gap report, global environmental outlook, frontiers, invest into healthy planet. इनके कुछ मेजर कैंपेन्स हैं जो ये रन करते हैं, like beat pollution, UN 75, world environment day, wild for life. Headquartered है कीनिया के नैरोबी में। अगर आप इनके अचीवमेंट्स को देखना चाहें तो यूएनईपी 193 मेंबर स्टेट्स और बाकी के स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर लगातार दुनिया भर में जो एनवायरमेंटल चैलेंजेस हैं उन्हें हैंडल करने की कोशिश करता रहा है। इन्होंने 15 मल्टीलैटरल एनवायरमेंटल एग्रीमेंट्स साइन करवाए हैं, जो कि इनकी कुछ इंपॉर्टेंट अचीवमेंट्स में से हैं। हमारा next article major non NATO ally के बारे में है, जिसे एम एन एन ए कहा जाता है। आप चाहें तो इसे मना बोल सकते हैं। रिसेंटली यूएस ने कतर को एम एन एन ए यानी कि मना का स्टेटस दे दिया है। ये एक डेजिग्नेशन है जो यूनाइटेड स्टेट्स अपने कुछ क्लोज अलाइज को देता है, सबको नहीं। देखिए, नाटो मेंबर बनने का मतलब होता है आप एक सिग्निफिकेंट अलाई हो जाते हैं इन सभी कंट्रीज के जो नाटो में हैं। इसका एक कलेक्टिव सिक्योरिटी का कॉन्सेप्ट है नाटो का, मतलब नाटो के एक मेंबर के ऊपर हमला सभी लोगों के ऊपर हमला माना जाता है। अगर किसी को M N A, M N N A में शामिल कर लिया गया यानी मना में शामिल कर लिया गया तो वो उस लेवल पे तो नहीं पहुंचते, फिर भी काफी क्लोज माने जाते हैं। तो कोई भी ऐसा देश जिसका स्ट्रेटेजिक लिंकेज बहुत स्ट्रांग है यूएसए की आर्म फोर्सेस के साथ, लेकिन वो नाटो का मेंबर नहीं है, तो उसे मना का डेजिग्नेशन दे दिया जाता है। अगर किसी कंट्री को मना का डेजिग्नेशन मिल गया तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि यूएसए के वॉर रिजर्व्स वो अपने पास रख सकते हैं। मतलब यूएसए उन्हें कह देगा कि आप अपने पास रख के रखो, जब जरूरत होगी तो हम यहां से उठा लेंगे और इस्तेमाल कर लेंगे।
मना स्टेटस वैसे तो काफी प्रिविलेज की बात है मिलिट्री और इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से, लेकिन इससे जो नाटो की कंट्रीज हैं वो अपनी ओर से कोई कमिटमेंट नहीं करते उस देश के लिए, काइंड ऑफ प्रिविलेज ही मान लीजिए। India मना का स्टेटस नहीं रखता यूएसए के लिए, हम यूएसए के साथ इस लेवल पे अलाइड नहीं हैं। हमारा next article self disinfecting antiviral mask के बारे में है। हम सभी मास्क यूज करते हैं और हमें यह भी बताया जाता है कि इससे हम कोविड नाइनटीन या फिर कोरोना वायरस से बच सकते हैं। लेकिन मास्क यूज करते वक्त क्या आपने कभी इस बात का ध्यान रखा कि सपोज करिए कि कोई व्यक्ति आपके सामने खांसता या छींकता है, जिसके वाटर पार्टिकल्स आपकी नाक या मुंह में ना जाएं, उससे बचने के लिए हमने मास्क लगा रखा होता है। That's great, बहुत अच्छा आइडिया है, लेकिन वो वाटर पार्टिकल्स आपके मास्क पे आ चुके हैं। अब हम क्या करते हैं? सही तरीके से जो सही होना ये चाहिए कि आप उस मास्क को बहुत ही सेफली डिस्पोज कर दें, लेकिन हम अक्सर ऐसा करते नहीं हैं। ज्यादातर लोग सिंगल यूज मास्क को भी कई दफा इस्तेमाल करते हैं और जो लोग कई दफा इस्तेमाल नहीं भी करते वो बहुत ही लापरवाही के साथ उस मास्क को उतार के या तो कहीं फेंक देते हैं या कहीं रख देते हैं। मतलब उस पर जो वायरस के पार्टिकल्स इकट्ठा हुए थे वो अब आपके हाथों में हैं और किसी न किसी तरीके से आप तक पहुंच ही जाने वाले हैं। तो मास्क आपको कैसे बचा रहा है ये पता नहीं। दूसरा मास्क के साथ चैलेंज ये है कि मास्क का प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हो रहा है और ये आसानी से डिकम्पोज तो होने वाले नहीं, तो ये भी काइंड ऑफ गार्बेज क्रिएट कर रहे हैं। इन दोनों ही प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए अभी हाल ही में इंडियन साइंटिस्ट ने एक बहुत ही अलग प्रकार का मास्क तैयार किया है, जिसे आप सेल्फ डिसइंफेक्टिंग एंटीवायरल मास्क कह सकते हैं। इसकी पहली खूबी तो ये है कि ये खुद को डिसइंफेक्ट कर सकता है, मतलब कि अगर वायरस के पार्टिकल्स, वायरस जो है वो वाटर पार्टिकल्स के साथ इस पे इकट्ठा हो भी गया तो थोड़ी समय में, थोड़े टाइम में ये मास्क ही उसे मार देगा। और दूसरा कि ये बायोडिग्रेडेबल है, मतलब कि ये कचरा नहीं फैलाएगा, आसानी से डिकम्पोज हो जाएगा। इंडियन साइंटिस्ट ने इस स्पेसिफिक मास्क को नैनो मिशन प्रोजेक्ट के तहत डेवलप किया है, जो कि department of science and tech का प्रोजेक्ट है। मास्क को कॉपर बेस्ड नैनो पार्टिकल से कोट किया गया है, जो कि वायरस को मारने में काफी की रोल प्ले करते हैं। जो कॉपर बेस्ड नैनो पार्टिकल्स हैं उन्हें डेवलप किया गया है फ्लेम स्प्रे पायरोलिसिस टेक्निक का इस्तेमाल करके, जो पायरोलाइटिक डिकम्पोजिशन का मैकेनिज्म होता है उसमें बेसिकली किसी भी मटेरियल को थर्मल यानी कि टेम्परेचर के माध्यम से डिकम्पोज करने की कोशिश की जाती है। तो एफएसपी जो प्रोसेस है इसमें इस प्रोसेस का इस्तेमाल करके नैनो पाउडर तैयार किया जाता है और उसी के बेसिस पर इस मास्क को डेवलप किया गया। जो मास्क है वो हाई परफॉर्मेंस दिखाता है कोविड नाइनटीन वायरस के अगेंस्ट में।
हाईली बायोडिग्रेडेबल है, आसानी से नष्ट हो जाता है। हाईली ब्रीदेबल है, इसे लगाने के बाद आप आसानी से सांस ले सकते हैं और आप इसे धो भी सकते हैं, मतलब सिंगल यूज नहीं है। स्ट्रॉन्ग एंटीवायरल प्रॉपर्टीज हैं, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज हैं, मल्टी लेयर क्लोथ मास्क है, मतलब आप उसको, अ, सेफ रखेगा और बायोडिग्रेडेबल है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सिरुवानी डैम के बारे में है। हाल ही में तमिलनाडु ने रिक्वेस्ट किया है केरला से कि आप सिरुवानी डैम में जो वाटर स्टोरेज का लेवल है उसे उसकी मैक्सिमम लिमिट तक मेंटेन करिए। मैं आपको बता दूं कि जो सिरुवानी डैम है वो है तो केरला में, लेकिन इसका जो पानी आता है वो तमिलनाडु के कोयम्बटूर सिटी के लिए काफी ज्यादा जरूरी है। तो अगर वहां पर पानी एक अच्छे लेवल पे मेंटेन रहेगा तो जब गर्मियों का मौसम आएगा तो कोयम्बटूर सिटी को पानी की कमी नहीं होगी। And that is the part of request जो तमिलनाडु ने केरला से की है। ये जो सिरुवानी डैम है ये पलक्कड़ डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है केरला के, सिरुवानी नदी पे है। मैं आपको बता दूं कि सिरुवानी भावनी नदी की एक ट्रिब्यूटरी है और कावेरी बेसिन का हिस्सा है। 1984 में पानी की सप्लाई तमिलनाडु की कोयम्बटूर सिटी को होती रहे, इसी पर्पज से सिरुवानी डैम को बनाया गया था। इसका जो कैचमेंट एरिया है वो केरला और तमिलनाडु दोनों में ही फैला हुआ है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पंडित भीमसेन जोशी जी के बारे में है। उनकी हंड्रेथ बर्थ एनिवर्सरी पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने उनको याद किया। 1922 में रॉन गडक डिस्ट्रिक्ट जो है कर्नाटका का, वहां पर भीमसेन जोशी जी का जन्म हुआ था। ये 16 सिबलिंग्स थे जिनमें भीमसेन जी जोशी जी सबसे बड़े थे। इनके पिता का नाम गुरुराज जोशी और माता का नाम गोदावरी बाई था। इन्होंने बहुत ही यंग एज में अपना घर छोड़ दिया म्यूजिक की लालसा में और एक अच्छे गुरु की तलाश में। एक अच्छे गुरु की तलाश में वो धारवाड़ डिस्ट्रिक्ट में पहुंचे, जहां पर उनकी मुलाकात गुरु पंडित सवाई गंधर्व जी से हुई और उन्होंने उन्हें अपना गुरु मान लिया और उनके शिष्य बन गए। उसी दौरान उनकी मुलाकात गंगूबाई हंगल जी से भी हुई, जो कि सवाई गंधर्व जी की ही एक शिष्या थी। पंडित भीमसेन जोशी जी उन्हें प्यार से अक्का बुलाया करते थे। अक्का का मतलब होता है एल्डर सिस्टर, यानी कि बड़ी बहन। गंगूबाई जी भी एक प्रमुख सदस्य बन जाती हैं हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक की, उन्हें भी अच्छी एक्सपर्टीज आ जाती है। ट्रेनिंग पाने के बाद पंडित भीमसेन जोशी जी ने अपना गंडा बंधन करवाया। गंडा बंधन के बारे में मुझे नहीं पता आपको पता है या फिर नहीं, लेकिन गंडा बंधन एक बहुत ही सिग्निफिकेंट प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से एक गुरु अपने शिष्य को ऑफिशियली एक्सेप्ट करता है। गंडा बंधन के बारे में देखिए, एक क्लासिकल म्यूजिक पे वेब सीरीज आई थी, बंदित बंदिश ऐसा करके कुछ नाम था उसका। उसमें गंडा बंधन के इस कॉन्सेप्ट को बड़ा एलोबरेट करके दिखाया गया था। धारवाड़ में उनका गंडा बंधन होता है, जहां पर Bhimsen Joshi ji ultimately later on settle down भी हो जाते हैं। जब ऑल इंडिया रेडियो ने धारवाड़ में 1950 में अपना स्टेशन ओपन किया तो जो इनॉग्रल सॉन्ग था वंदे मातरम का, उसे कई सारे लोगों ने गाया था, जिनमें पंडित भीमसेन जोशी जी थे, गंगूबाई हंगल जी थी, मल्लिकार्जुन मंसूर जी थे और बसवराज राजगुरु जी थे।
भीमसेन जोशी जी ने सवाई गंधर्व म्यूजिक फेस्टिवल को भी ऑर्गेनाइज करवाया पुणे में। ये इनके कुछ इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज रही। फर्दर इन्हें ख्याल सिंगिंग के लिए जाना जाता है। इनके कुछ पॉपुलर रेंडिशंस हैं जिसमें भजन और अभंग्स शामिल हैं। किस घराना से बिलोंग करते हैं? ये किराना घराना से बिलोंग करते हैं हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के, और 2008 में इन्हें भारत रत्न से नवाजा गया। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल चौरी चौरा इंसिडेंट के जो 100 साल पूरे हुए हैं उसके बारे में है। इस दौरान हमारे प्राइम मिनिस्टर ने फ्रीडम स्ट्रगल में इन्वॉल्व हीरोज को ट्रिब्यूट पे किया। चौरी चौरा इंसिडेंट के बारे में जानेंगे और इसके रिजल्ट्स के बारे में भी जानेंगे। क्या हुआ था? 4 फरवरी 1922 का समय था जब वॉलंटियर्स जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का हिस्सा थे उन्होंने एक लोकल पुलिस स्टेशन की ओर प्रोसीड किया अपने मार्च के दौरान। उसके दौरान उनकी झड़प होती है पुलिस फोर्सेस के साथ। पुलिस उनके ऊपर फायर कर देती है। रिटेलिएशन में जो प्रोटेस्टर्स होते हैं, जो मूवमेंट का हिस्सा होते हैं, फ्रीडम फाइटर्स होते हैं, वो पुलिस स्टेशन को आग लगा देते हैं। कई सारे पुलिसकर्मी उसमें जल के मर जाते हैं। कुछ जो भागने की कोशिश करते हैं उन्हें भी भीड़ पीट कर मार देती है। जो चौरी चौरा, इसी पूरी घटना को चौरी चौरा इंसिडेंट के नाम से पुकारा जाता है। बैकग्राउंड इसका क्या रहा? महात्मा गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट किया 1 अगस्त 2020 को। मूवमेंट का बेसिक ऑब्जेक्टिव था ब्रिटिश गवर्नमेंट को प्रेशर में लाना और जो सेल्फ रूल है उसे अटेन करना। इसके माध्यम से हम फॉरेन गुड्स को बाइकआउट कर रहे थे। इसमें man made, machine made clothes को बाइकआउट करने की बात की जा रही थी। रूलर्स को असिस्ट नहीं करेंगे जो कंट्री को मिस रूल कर रहे हैं, एजुकेशनल या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस को बाइकआउट किया जाएगा। लेकिन इस क्रम को, मतलब ये जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चल रहा था तो चल ही रहा था, इन बिटवीन ये चौरी चौरा इंसिडेंट हो गया। इस इंसिडेंट में 172 लोगों को गिरफ्तार किया गया ब्रिटिशर्स के द्वारा और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई। लेकिन अल्टीमेटली केवल 19 लोगों को ही फांसी की सजा दी गई। महात्मा गांधी जी ने चौरी चौरा इंसिडेंट की इस किलिंग को कंडेम किया और चौरी चौरा सपोर्ट फंड भी उसके बाद क्रिएट किया गया। गांधी जी ने इसी बात से दुखी होकर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को बंद कर दिया। 5 दिनों का फास्ट भी रखा उन्होंने इस इंसिडेंट के बाद। उन्होंने ये कहा कि इस इंसिडेंट के लिए वो रिस्पॉन्सिबल हैं जिसमें कई सारे पुलिसकर्मियों की जान गई है। और उन्होंने फरवरी 12 1922 को नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को वापस लेने की घोषणा कर दी। गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को आखिर वापस क्यों लिया? देखिए, कारण सिर्फ चौरी चौरा इंसिडेंट नहीं था। महात्मा गांधी जी एक बहुत ही वाइज नेशनलिस्ट थे। वो चाहते थे कि किसी भी बड़े मूवमेंट को तब तक रन किया जा सकता है जब तक कि वो नॉन वायलेंट हो, क्योंकि अगर आप वायलेंस करते हैं तो गवर्नमेंट के पास ज्यादा मशीनरी है वायलेंस करने के लिए और फिर प्रोटेस्टर्स को जान से मारा जाएगा। इस इंसिडेंट के बाद वो समझ गए थे कि अब ब्रिटिशर्स बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो जाएंगे और वो प्रोटेस्टर्स को बुरी तरीके से कुचलेंगे, उन्हें जान से मारा जाएगा, उनके ऊपर ओपन फायर किया जाएगा। And that was the reason कि उन्होंने इस मूवमेंट को वापस लेने का फैसला किया। वो चाहते थे कि पूरा मूवमेंट नॉन वायलेंट और पीसफुल बना रहे, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। वो तो चाहते थे कि लोग गवर्नमेंट जॉब्स एंड टाइटल्स को छोड़ दें, गवर्नमेंट स्कूल्स में जाना छोड़ दें, ब्रिटिश आर्मी को ज्वाइन ना करें, टैक्सेस ना दें। वो वायलेंस नहीं चाहते थे, क्योंकि वायलेंस वाले मूवमेंट को आप बहुत लंबे समय तक लेकर नहीं जा सकते। And that was the reason कि गांधी जी ने चौरी चौरा इंसिडेंट के बाद नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को रोक दिया।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल काको काकोई जाना रिजर्व फॉरेस्ट के बारे में है। आसाम के बंगईगांव डिस्ट्रिक्ट के जो लोग हैं वो स्टेट गवर्नमेंट का जो एक कदम है जिसके जरिए वो काकोई जाना रिजर्व फॉरेस्ट को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कन्वर्ट करना चाहते हैं, उसका सख्ती से विरोध कर रहे हैं। इसका वो विरोध क्यों कर रहे हैं? क्योंकि एक बार काकोई जाना रिजर्व फॉरेस्ट को अगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कन्वर्ट कर दिया गया तो वहां पर और strict rules and regulations implement हो जाएंगे। फिर जो कस्टमरी या ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस वो उस रिजर्व फॉरेस्ट में जाके कर पाते हैं वो भी रुक जाएंगी। वैसे भी रिजर्व फॉरेस्ट अपने आप में बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड एरियाज होते हैं, उनके जो भी थोड़े बहुत राइट्स बचे हैं वो और भी खत्म हो जाएंगे। रादर वो ये चाहते हैं कि इसे कम्युनिटी फॉरेस्ट रिजर्व डिक्लेयर कर दिया जाए फॉरेस्ट राइट एक्ट ऑफ 2006 का इस्तेमाल करते हुए, जिससे कि उनके जो कम्युनिटी या ट्रेडिशनल राइट्स हैं वो उस फॉरेस्ट रिजर्व में मेंटेन रह सकें। ये बंगोई गांव डिस्ट्रिक्ट जो आसाम का है वहां पर सिचुएटेड है। इस रिजर्व फॉरेस्ट को 1966 में बनाया गया था और ये गोल्डन लंगूर के घरों के लिए जाना जाता है, मतलब गोल्डन लंगूर यहां पर पाए जाते हैं। क्या डिफरेंस होता है wild life sanctuary, reserve forest और कम्युनिटी फॉरेस्ट रिजर्व में? पहले बात करते हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एक ऐसा एरिया होता है जिसका इस्तेमाल एक्सक्लूसिवली वाइल्ड लाइफ यूज के लिए किया जाता है, animals, reptiles, insect, bird, wild animals के लिए, जिनके खत्म होने का खतरा है, जो रेयर है। Wild life protection act of 1972 central state government को एम्पावर करता है कि वो किसी भी एरिया को wild life sanctuary, national park या क्लोज्ड एरिया डिक्लेयर कर सकते हैं। रिजर्व फॉरेस्ट क्या होते हैं? रिजर्व फॉरेस्ट भी कुछ बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड फॉरेस्ट में से एक होते हैं जिन्हें स्टेट गवर्नमेंट कंस्टिट्यूट करती है। ये कोई भी फॉरेस्ट एरिया हो सकता है जो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी हो। रिजर्व फॉरेस्ट में लोकल लोग भी पूरी तरीके से प्रोहिबिटेड होते हैं, लेकिन अगर फॉरेस्ट ऑफिसर्स चाहें तो उन्हें अलाउ कर सकते हैं स्पेसिफिक पर्पज से, तो थोड़ी बहुत एंट्री तब भी हो जाती है, लेकिन यहां पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनने के बाद तो दिक्कत और बढ़ जाएगी। कम्युनिटी फॉरेस्ट रिजर्व, ये सेक्शन टू ए जो है फॉरेस्ट राइट्स एक्ट का, उसके तहत बनाया जाता है। कम्युनिटी फॉरेस्ट रिजर्व में ऐसा एरिया इंक्लूड किया जाता है जिसके पास लोकल लोगों का ट्रेडिशनल या कस्टमरी इन्वॉल्वमेंट रहा हो और इसीलिए इस एरिया में उन्हें काफी ज्यादा सहूलियत मिल जाती है। गोल्डन लंगूर, इसे साइंटिफिक नाम के तौर पे ट्रैकाइपिथेकस गी कहा जाता है। गोल्डन लंगूर को आप उनके गोल्डन कलर के फर से पहचान सकते हैं। ये वेस्टर्न असम, इंडिया और सदर्न भूटान में आपको आसानी से मिल जाएंगे। बहुत रिस्ट्रिक्टेड एरिया में है ये, इनकी आपको एक प्रॉपर बाउंड्री दिख जाएगी, जैसे कि नॉर्थ में ये भूटान के फुटहिल्स में, ईस्ट में मानस रिवर, वेस्ट में संकोश और साउथ में ब्रह्मपुत्रा रिवर के बीच वाले एरिया में ही मिलेंगे। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में है और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल वन में है। रिवीजन करते हैं। काकोई जाना रिजर्व फॉरेस्ट उत्तर प्रदेश में है, बिल्कुल गलत है, आसाम में है, हमने डिस्कस किया। गोल्डन लंगूर वल्नरेबल है, गलत है, इंडेंजर्ड है। इंडिया एक मेजर नॉन नाटो अलाई है, गलत है, इंडिया नहीं है। कतर को अभी स्टेटस मिला है हाल ही में। सिरुवानी डैम सिरुवानी रिवर पे है, भवानी की ट्रिब्यूटरी है, कावेरी बेसिन का हिस्सा है, दैट्स ट्रू। तो आज का आपका सेशन यहीं पे समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।